हमने जो एक नया फार्मूला अपनाया, मैं अभी बोल नहीं सकता हूं, वो फार्मूला हमारा इतना कारगर है कि आने वाला 2025 में महागठबंधन कहां धाराशाही होगा मैं बता नहीं।
दिलीप जायसवाल ने बताया जीत का कारण। उनका साफ तौर पे कहना है कि हम लोगों के पास एक मंत्र है, एक तरीका अपनाया हमने, जिस कारण से हमें जो उपचुनाव से लेकर के विधानसभा चुनाव में जीत हासिल हुई है और वही फॉर्मूला जो है हम लोग 25 में भी अपनाने वाले हैं। तो आइए सुनते हैं दिलीप जायसवाल को किस प्रकार से चुनाव जीतने के बाद, BIHAR में जो उपचुनाव हुए थे जीतने के बाद क्या कुछ बता रहे हैं।
वो कितना बड़ा नतीजा मानते हैं और आने वाले 2025
देखिए, जब ये उपचुनाव का शुरुआती दौर याद कीजिए तो हमारे महागठबंधन के नेताओं ने कहा था, और कुछ जो छोटे-छोटे दल, नए-नए दल सब जो आते हैं, कि ये सेमीफाइनल है। जिन लोगों ने इसे सेमीफाइनल कहा उनका रिजल्ट भी सेमीफाइनल के ऐसा ही हुआ। एनडीए ने इस चुनाव को फाइनल चुनाव माना था। हर चुनौती जो है इंसान के लिए वो फाइनल होता है, कभी भी उसको सेमीफाइनल के रूप में नहीं लेना चाहिए। और यही कारण है कि एनडीए गठबंधन के सभी नेता, चिराग जी, उपेंद्र कुशवाहा जी, जीतन राम मांझी जी, NITISHKUMar जी और हमारे भारतीय जनता पार्टी के सभी नेता एक होकर के और हमारे कार्यकर्ताओं को एकत्रित करके इस चुनाव को लड़ने का काम किया। हमने जो एक नया फार्मूला अपनाया, मैं अभी बोल नहीं सकता हूं, वो फार्मूला हमारा इतना कारगर है कि आने वाला 2025 में महागठबंधन कहां धाराशाही होगा मैं बता नहीं सकता। उस फार्मूला को मैं एक डेढ़ महीने बाद जरूर लाऊंगा, जब मेरा वो बेस थोड़ा और मजबूत हो जाता है तब। और मैं आपको बता रहा हूं कि ये 4 सीट की जीत मगध और शाहाबाद का क्षेत्र जो है वो भारतीय जनता पार्टी और एनडीए के लिए सदैव बहुत दिनों से हमारे लिए वो, अ, सुरक्षित सीट नहीं माना जाता था। और वैसे भी हमारा एक सीट इमामगंज था, 3 सीट महागठबंधन के पास था। आज जो हम चारों सीट जीते हैं ये इस बात को संदेश देती है, वो भी मगध शाहाबाद के धरती पर इस बात को संदेश देती है कि एनडीए एक है तो सेफ है। और एनडीए आने वाले समय में 2025 में भारी बहुमत से अपने कार्यकर्ताओं के भरोसे और मतदाता का दिल जीतने का काम करेगी। NITISHKUMar जी के नेतृत्व, NARENDRAMODI जी।
तो आपने सुना दिलीप जायसवाल किस प्रकार से बता रहे हैं कि जो फार्मूला हमने अपनाया है उसके बारे में मैं डेढ़ से दो महीने के बाद जरूर बताऊंगा, जब थोड़ा सा जो है वो मजबूत हो जाएगा। आपको हम बताएं कि उसी फार्मूले का यूज करके वो बाकी चुनाव जो है वो जीते हैं, लेकिन उनका यह फार्मूला जो है वो झारखंड में नहीं चल पाया।
दीक्षांश एडुटेक लाया है दीक्षांश ई लर्निंग ऐप। बने दीक्षांश का चैनल पार्टनर और अर्न करें लाखों रुपए प्रति महीने। चैनल पार्टनर बनने के लिए विजिट करें www.dikshansh.com।
हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।